हेलो एवरीवन, मैं हूं Dr Manish Jaiswal और इस वीडियो में हम लोग नीट के प्रिपरेशन के लिए जो इम्पोर्टेंट बुक्स हैं उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि किसी भी पब्लिकेशन ने या किसी भी बुक कंपनी ने हमें कोई स्पॉन्सरशिप नहीं दी है कि आप हमारे बुक को शोकेस करिए। फ़िलहाल जो बुक्स हमारे पास अवेलेबल थी, जो सैम्पल बुक्स मेरे पास थे, उनको मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ। इनमें से ज़्यादातर बुक मार्केट में बहुत ज़्यादा प्रचलित हैं, बच्चे खरीदते हैं, बच्चे इसको सॉल्व करते हैं, बनाते हैं, ठीक है, और नीट के लिए तैयारी करते हैं। तो पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कि हम यहाँ पे बायोलॉजी सब्जेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं। Biology is the most important subject to clear NEET. आप सब जानते हैं कि टोटल जितने क्वेश्चन हैं 180, जिसमें से 90 क्वेश्चन अभी तक का तो पैटर्न यही चल रहा है कि 180 क्वेश्चन में से 90 क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड बायोलॉजी से आते हैं और इस 90 क्वेश्चन में से भी मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं इन दो बुक से। एंड सबसे पहले हम इसको ही आपके सामने शोकेस करेंगे। They are, ये एन सी ई आर टी की एलेवेंथ की बुक है, ठीक है, ये आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाएगी, ठीक है। इसका कवर पेज निकल गया है। एक्चुअली मैं खुद इस बुक का प्रयोग करता हूँ पढ़ने के लिए भी और पढ़ाने के लिए भी। तो थ्योरी वाला जो पोर्शन होता है, ठीक है, नीट के प्रिपरेशन में दो इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। पहला पार्ट होता है थ्योरेटिकल पार्ट और दूसरा पार्ट होता है ऑब्जेक्टिव पार्ट या क्वेश्चन प्रैक्टिस, ठीक है। तो जो थ्योरेटिकल पार्ट होता है बायोलॉजी के लिए, ठीक है, उसके लिए आपको कोई और बुक अदर कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको करना क्या है कि आप डेफिनेटली कहीं से हो सकता है आप कोचिंग ले रहे हो या कहीं से ट्यूशन ले रहे हो या कोई ना कोई आपको बायोलॉजी आपका टीचर पढ़ा रहे होंगे, ठीक है। तो आप उस टीचर के नोट्स पे भरोसा करिए। बेटर होगा कि अगर टीचर आपको एन सी ई आर टी बेस्ड पढ़ा रहे हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन आजकल कुछ टीचर लोग पी एच डी वाले खास करके तो वो अनसेंड भी चीज़ें बहुत पढ़ाते हैं, तो कंटेंट बढ़ा देते हैं जिससे कि बच्चों को है ना कन्फ्यूज़न ज़्यादा क्रिएट होता है। तो ये आप देख लीजिए कि है ना आपका टीचर आपको एन सी ई आर टी बेस्ड पढ़ा रहे हैं कि नहीं पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो आप उनके नोट्स के साथ साथ में ये बुक की थ्योरी कर लीजिए। इसके अलावा कोई तीसरी बुक है ना, एलेवेंथ वाले बच्चे ओनली एलेवेंथ का बुक करेंगे थ्योरी के लिए, ठीक है। और फिर जो ट्वेल्थ में है या जो ड्रॉपर बच्चे हैं वो एलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों बुक को आपको अच्छे से पढ़ना होगा ना। तो ये एलेवेंथ का पार्ट है जिसमें टोटल ट्वेंटी टू बाईस चैप्टर दिए हुए हैं, राइट। और ये एन सी ई आर टी की ट्वेल्थ की बुक है। हाँ, ये भी थोड़ा सा है ना आ, कुछ है क्योंकि इसका उपयोग किया जाता है, राइट। और मैं आपको बता दूँ कि मैंने कम से कम हज़ारों बार ये बुक पढ़ी होगी और हर बार मुझे ये नया लगता है पढ़ने में, ठीक है। देखने में तो काफ़ी पुराना हो गया है, तो हर बार नया लगता है, मतलब हर बार कुछ ना कुछ नया पॉइंट हमको मिलता ही है, ठीक है, या फिर उसको एक्सप्लेन करने का तरीका। तो ये टीचर का काम होता है, ये आपका काम नहीं है। आपका काम है उसको पढ़ना और समझना। कई बच्चे ये कंप्लेन करते हैं कि एन सी ई आर टी का जो लैंग्वेज है, ये जो भाषा है, ये जो लिखा हुआ है इसमें, खास करके हिंदी में जो लिखा हुआ है, that is very difficult to understand, ठीक है। तो क्योंकि अब क्वेश्चन एन सी ई आर टी से आते हैं तो you have to understand, आपको इसको समझना पड़ेगा। तो उसके लिए आप अपने टीचर की हेल्प ले सकते हैं, जो टीचर आपको एन सी ई आर टी बेस्ड पढ़ा रहे हैं। तो थ्योरी के लिए I strongly recommend, ठीक है, अभी जितने भी बुक्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसमें से एक ही बुक को मैं अपने साइड से आपको रिकमेंड कर रहा हूँ प्लीज़ आप एन सी ई आर टी की बुक अवश्य कर लीजिए अगर आप नीट के बारे में सोचते हैं, एम बी बी एस करना चाहते हैं, नीट क्रैक करना चाहते हैं, क्योंकि मैं खुद ही एक गलती कर चुका हूँ, ठीक है। 2006 में जब मैं, अ, नीट नहीं कहना चाहिए क्योंकि हमारे टाइम पे all India P M T, A I P M T होता था, तो 2006 में मैंने बहुत सीरियसली नहीं लिया था इस बुक को। हालांकि हमारे टीचरों ने सजेस्ट किया था, तो मैंने सीरियसली नहीं लिया था इस बुक को और नहीं पढ़ा था, मैं ट्रूली बता रहा हूँ आपको। तो एग्ज़ाम क्रैक नहीं हुआ था। एग्ज़ाम कब क्रैक हुआ? उसके अगले साल। तो पूरा एक साल बर्बाद हुआ सिर्फ इसलिए कि इस बुक को मैंने नहीं पढ़ा। अपने टीचरों की बात मानी होती या अपने सीनियरों की बात मानी होती, जो सबने मुझे सजेस्ट किया था कि एन सी ई आर टी की बुक को अच्छे से पढ़ लो, तो मैंने रफली ऐसे पढ़ा हुआ था, ठीक है, सीरियसली नहीं लिया था मैंने। इतनी आ, पतली सी बुक है, इससे क्या होगा, है ना। तो हम ट्रू मैन, दिनेश, प्रदीप, ये सब की बुक्स पढ़ते थे और वो बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं, उनमें कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है, पढ़ने में बहुत मज़ा आता है, तो डेफिनेटली हर कोई वो पढ़ना प्रेफर करता है। और दूसरी चीज़ की जो हमारे टीचर हैं वो भी N C E R T based नहीं पढ़ाते थे, मतलब वो जो पढ़ाते थे वो अलग ही चीज़ होती थी, अलग ही कहानी होती थी, ठीक है। वो पी एच डी वाले टीचर्स होते हैं लाइक, है ना, तो अब किसी ने फंगस वंगस से पी एच डी किया हुआ है तो वो डेढ़ दो महीने फंगस ही पढ़ा रहा है। तो कहने का मतलब देखो, पढ़ा वो भी गलत नहीं रहे हैं, सही ही पढ़ा रहे हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या चीज़ पढ़ना ज़रूरी है। बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड भी करना पड़ता है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ों को नहीं भी पढ़ना है। तो किन चीज़ों को नहीं पढ़ना है और उसी चीज़ को आप पढ़ने में अपना समय बर्बाद करोगे तो ये डिफ़िकल्ट हो जाएगा आपके लिए, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो ये आपकी दो बुक्स हो गई जिसको आपको करना ही करना है, चाहे आप नीट अभी दे रहे हो, अगले साल दे रहे हो या कभी भी देने वाले हो। एन सी ई आर टी की बुक आपको कंपलसरी है थ्योरी के लिए, ठीक है। प्लस अपने नोट्स खुद बनाइए। अभी मैंने देखा बहुत सारे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ये तमाम जगह पे, है ना, कि एन सी ई आर टी पे बेस्ड बहुत सारे नोट्स अवेलेबल होते हैं। ये नोट्स ले लो, वो नोट्स ले लो, सौ रुपये में ले लो, दो सौ रुपये में ले लो। बट मेरा कहना है कि इसका म्यूटेशन मत करिए आप, है ना, मिक्सअप मत करिए, म्यूटेशन मत करिए। ये नीट के लिए बायोलॉजी का डीएनए है, राइट। अब इसको म्यूटेशन फॉर्म में आप लोग, है ना, देखते हैं। एक सिंपल सा लॉजिक लगाइए, अगर आपको नोट्स बनाना ही है, नोट्स पढ़ना ही है एन सी ई आर टी बेस्ड, तो आप खुद से प्रिपेयर करिए ना, आप खुद मेहनत करिए थोड़ा, बाकी आपके टीचर तो मेहनत कर ही रहे हैं, आप खुद से मेहनत करिए और नोट्स बनाइए इससे, ठीक है, ना कि किसी दूसरे का नोट्स है ना, टॉपर के नोट्स, दुनिया भर चीज़ें मार्केट में अवेलेबल रहती हैं। मैं रिकमेंड नहीं करता कि आप टॉपर का नोट्स फोटोकॉपी करा लो, जेरॉक्स कॉपी करा लो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को भी मैं जानता हूँ लाइक पर्सनली कि उन्होंने अपने पूरे पीएमटी के प्रिपरेशन काल में <laughs> सिर्फ फोटोकॉपी और जेरॉक्स ही इकट्ठा किया है, ठीक है। हर इंस्टीट्यूट का नोट्स उनके पास आपको मिल जाएगा, हर कंपनी की बुक उनके पास आपको मिल जाएगी, ठीक है। बस बाकी क्या रह गया, पढ़ना।
किसी एक को भी अगर आप ईमानदारी से कंप्लीट कर लेते हैं, समझिए नीट उसी दिन आपका निकल जाएगा। तो चलिए कुछ बुक्स के बारे में बात करते हैं। तो थ्योरी के लिए ये बुक हो गया। अब आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, तो अब ये डिपेंड करता है कि आपके पास टाइम कितना है, राइट। अगर आपके पास पूरे साल भर का टाइम है, ठीक है, तो आप आराम से क्वांटिटी भी देख सकते हैं क्वेश्चन की, ठीक है। क्वालिटी तो डेफिनेट, क्वालिटी तो डेफिनेटली आपको देखना ही चाहिए, क्वांटिटी भी देख सकते हैं, मतलब नंबर ऑफ क्वेश्चन आप ज़्यादा सॉल्व कर सकते हैं पर चैप्टर। तो ये आप डिटरमाइन करिए कि आपके पास टाइम कितना है। वैसे N C E R T based question के लिए मार्केट में ऐसे तो बहुत सारे बुक्स अवेलेबल हैं, और जो सबसे ज़्यादा चलते हैं देयर की मास्टर दी एन सी ई आर टी, और ये अरिहंत पब्लिकेशन का है। मैं कोई चीज़ हाइड नहीं कर रहा हूँ, ना ही कुछ एडिट करने वाला हूँ। <coughs> तो आप देख सकते हैं ये मास्टर दी एन सी ई आर टी, इसके दो वॉल्यूम आते हैं, this is first and this is second. एक जो है इलेवेंथ पे बेस्ड है, इसमें 22 चैप्टर आपको मिल जाएंगे, और दूसरा जो होता है ये ट्वेल्थ पे बेस्ड है, इसमें 16 चैप्टर मिल जाएंगे, ठीक है। नीट का आप सिलेबस अगर देखना चाहते हैं तो एन टी ए के वेबसाइट पे आपको अवेलेबल है नीट में बायोलॉजी का सिलेबस, इवन फिजिक्स और केमिस्ट्री का भी। तो उसके सिलेबस पे बेस्ड क्वेश्चन इस पे हैं, चैप्टर वाइज क्वेश्चन है, टॉपिक वाइज क्वेश्चन है और सफिशिएंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप ये कर सकते हैं यदि आपके पास पर्याप्त समय है तो इसको कर सकते हैं आप, ठीक है। प्लस इसमें हर क्वेश्चन का पीछे ऑलमोस्ट, ठीक है, अब जो बहुत इजी क्वेश्चन है उसका क्या एक्सप्लेनेशन देना, तो ऑलमोस्ट, अ, काफ़ी सारे क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन भी इसमें पीछे दिए हुए हैं। तो जैसे ही आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इनके हिसाब से, जैसे वो नहीं बना है ना, तो आप उसका सॉल्यूशन देख सकते हैं, एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। तो एक्सप्लेनेशन भी इसमें दिया हुआ है। साथ ही साथ जैसे एन सी ई आर टी की बुक आपको हिंदी और इंग्लिश, अ, दोनों लैंग्वेज में मिल जाती है, तो ये बुक भी आपको डुअल लैंग्वेज में मिल जाती है। That means कि हिंदी की अलग होती है और इंग्लिश की अलग होती है, और दोनों का कंटेंट सेम है, क्वेश्चन सेम है और कंटेंट सेम है। हालांकि ये जो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ ये थोड़ा पुराना एडिशन है, आपको मार्केट में इसका बिल्कुल लेटेस्ट एडिशन मिल जाएगा, ठीक है। एक सुंदर सा कवर पेज वगैरह चेंज हो जाता है, क्वेश्चन तो लगभग सेम रहते हैं, कुछ क्वेश्चन बढ़ा भी दिए जाते हैं। तो एक N C E R T based biology के लिए ये मास्टर दी एन सी ई आर टी है जो बहुत सारे बच्चे परचेस करते हैं, खरीदते हैं। दूसरी एक अच्छी बुक जो मुझे लगती है that is की, अ, ये एम टी जी की जो फिंगर टिप्स है, इसके अलग-अलग वॉल्यूम नहीं है, पूरे, अ, 38 चैप्टर को इसमें सिंगल बुक में कवर किया गया है, ठीक है। और दूसरी चीज़, हालांकि देख, आप देख सकते हैं कि ये स्पेसिमेन कॉपी है, ठीक है, मतलब हमको या हमारे जैसे टीचरों को ऐसे लगभग सारी कंपनी, सारे पब्लिकेशन वाले स्पेसिमेन कॉपी देते हैं, जिसको हम लोग बाद में बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, क्योंकि हर बार हम कितना सारा कॉपी रखेंगे, ठीक है। तो ये बुक भी मुझे अच्छी लगती है because इसमें एक चीज़ और भी अच्छा है कि आपको इसमें कलरफुल डायग्राम भी मिल जाते हैं, तो आपको विजुअलाइज करना लाइक अच्छा होता है। थ्योरी इससे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, है ना। चाहे पहले जो मैंने आपको बुक दिखाया मास्टर दी एन सी ई आर टी, उसकी भी थोड़ा-थोड़ा थ्योरी भी दिया रहता है, बट आप थ्योरी के लिए, अ, एनसीईआरटी ही कंसल्ट करिए। जैसे ही आपका चैप्टर कंप्लीट होता है तो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आप इसकी हेल्प ले सकते हैं। तो क्या आपको दोनों करना चाहिए? तो मैंने कहा कितना आपके पास टाइम है, आप उसके अकॉर्डिंग दोनों बुक भी कर सकते हैं। बायोलॉजी बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। आप चाहें तो master the N C E R T plus N C E R T at the finger tips ये भी कर सकते हैं। इसमें बहुत अच्छे कलरफुल डायग्राम्स वगैरह भी दिए हुए हैं, ठीक है। क्वेश्चन जो है N C E R T based हैं, लगभग सारे टॉपिक को कवर किया गया है और आसानी से आपसे बनेंगे। बाद में मैं बताऊंगा कि जब इसके क्वेश्चन बन जाते हैं फिर भी नीट के एग्जाम के दिन आपसे क्वेश्चन क्यों नहीं बनते, उसके रीज़न भी मैं बताऊंगा और उसको कैसे आपको, अ, उसको सॉल्व करना है और कैसे आपसे बनने लगेंगे ये भी हम बात करेंगे। इसके अलावा कुछ और भी पब्लिकेशंस के बुक ये मिल जाते हैं आपको इस तरीके के, ठीक है, जो कि N C E R T based question आपको प्रोवाइड करते हैं। तो, अ, अब आप चाहें तो दोनों बुक सॉल्व कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक बुक आप ले सकते हैं। अगर आप इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं तो आपको सिर्फ इलेवेंथ वाला पोर्शन करना चाहिए, और अगर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो आपको इलेवेंथ प्लस ट्वेल्थ दोनों को साइमल्टेनियसली करना चाहिए, क्योंकि नीट में जो क्वेश्चन है इलेवेंथ से भी आएगा, ट्वेल्थ से भी आएगा। अब बात करते हैं, ये तो हो गया आपका है ना ऑब्जेक्टिव बुक, ठीक है। इसके अलावा आपके पास कुछ इस तरीके के बुक्स भी अवेलेबल होते हैं, लाइक अभी मेरे पास दो पब्लिकेशन का है, एक अरिहंत और एक दिशा पब्लिकेशन का है, और ये मस्ट है। जैसे ही कोई चैप्टर आप कंप्लीट करते हो तो मैं रिकमेंड करता हूँ कि उसको करने से पहले आप इससे कर लो। है क्या ये? प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, बहुत सिंपल है ना, आपको अलग-अलग कंपनी के मिल जाएंगे, अरिहंत में भी मिल जाएगा, एम टी में, एम टी जी में मिल जाएगा, दिशा पब्लिकेशन या और भी कंपनीज़ के आपको मिल जाएंगे। इसमें नीट में या ए I P M T में पहले जो क्वेश्चन आ चुके हैं वो सारे क्वेश्चन रहते हैं, चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज रहता है, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं, जैसे ही आपने थ्योरी पढ़ा उसके बाद आप चाहे तो नीट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर लीजिए। तो होता क्या है, एक आइडिया, आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन या किस टॉपिक से, किस सब टॉपिक से क्वेश्चंस आते हैं, है ना, कौन सा थ्योरेटिकल पोर्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा कम इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट टाइम जब आप रिवीजन करें तो किस पे ज़्यादा फोकस करना है, किस पे कम फोकस करना है, लाइक ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाती हैं। ये मस्ट होता है। नॉट ओनली इन बायोलॉजी, आप फिजिक्स और केमिस्ट्री में भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर जरूर सॉल्व करें, पहले चैप्टर वाइज और एग्जाम से कुछ दिन पहले ईयर वाइज, उस पर भी बात करेंगे। तो ये भी आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाता है। आजकल ज़्यादातर जो बुक्स हैं मार्केट में आपको दोनों लैंग्वेज में मिल जाते हैं, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, ठीक है। तो these two books, इसका एम टी जी का भी आता है, आप वो भी देख सकते हैं। आ, एक चीज़ और होती है, किसी भी बुक को कंसल्ट करने से पहले, किसी बुक को सॉल्व करने से पहले उसकी एक्यूरेसी की जो उसमें आंसर दिया हुआ है, ठीक है, वो कितना एक्यूरेट है। तो ऑलमोस्ट सभी बुक, ठीक है, लगभग ठीक ठाक ही है, मतलब 95% जो आंसर दिए होते हैं वो करेक्ट होते हैं सभी बुक्स में। मैं किसी बुक की बुराई नहीं कर रहा हूँ, ना ही मैं इंडिविजुअल रिव्यू कर रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो मैं डेफिनेटली इंडिविजुअल बुक की भी रिव्यू कर दूंगा।
तो 95% से ज़्यादा ही आंसर सब में करेक्ट होते हैं, प्लस पीछे एक्सप्लेनेशन भी दिया होता है, ऑलमोस्ट बुक एक्सप्लेन करते हैं, आप वो पढ़ सकते हैं। तो बच गए 5%, उसका क्या करना है, या किसी में 3% गलत दिया है आंसर, है ना। तो कई बार तो प्रिंटिंग एरर होता है, वो आपको खुद समझ में आ जाता है, ठीक है, कि भाई ये प्रिंटिंग एरर है, इसके कारण से इसका आंसर गलत है। दूसरा फिर अगर आपको फिर भी डाउट लगता है कि नहीं इसका आंसर बी होना चाहिए पर इसमें सी दिया हुआ है, या फिर आपको लगता है कि नहीं यार इसमें आंसर बी सी दोनों होना चाहिए लेकिन इसमें कुछ और ही आंसर दिया हुआ है, ऐसा कोई भी कन्फ्यूजन, तो फिर रोल आता है टीचर्स का। फिर हम लोग क्यों बैठे हैं, ठीक है, हम लोग इसलिए तो बैठे हैं, ठीक है, कि ये जो 1-2 परसेंट तीन परसेंट का जो एरर है इसको हम लोग भी करेक्ट कर देंगे। तो आप अपने टीचर से, ऐसा नहीं कि पूरे <coughs> लाइक है ना, तो आप अपने टीचर से कंसल्ट कर सकते हैं, अपने डाउट्स अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं और उसको डिस्कस कर सकते हैं क्वेश्चन को। तो ये दूसरी टाइप की बुक मैंने आपको बताई जो बहुत इंपॉर्टेंट है। नीट के जितने भी बच्चे नीट का प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए मस्ट है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर ज़रूर से ज़रूर बनाइए। सिर्फ इसलिए इस उम्मीद में नहीं कि क्वेश्चन रिपीट होगा, लेकिन हाँ पैटर्न, क्वेश्चन का लेवल, ये बहुत सारी चीज़ें रिपीट होती हैं, ठीक है, और कई बार क्वेश्चन भी दो चार रिपीट हो ही जाते हैं, है ना। तो ये हो गया। अब ये तो मैंने आपको बता दिया कि ये जो दोनों बुक हमने अभी आपको बताई इसमें चैप्टर वाइज दिया हुआ है, तो आपको बनाना बड़ा आसान लगता है, क्योंकि अभी अभी आपने जैसे फोटोसिंथेसिस पढ़ा फॉर एग्जांपल, आप फोटोसिंथेसिस के क्वेश्चन बनाओगे तो ईजिली बनेगा ना। लेकिन जब आपके पास एग्जाम हॉल में जब आप जाते हैं वहाँ पे पूरे 38 चैप्टर से, और कई बार तो ऐसा होता है कि एक ही क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए हुए हैं और चारों ऑप्शन अलग-अलग चैप्टर से बिलोंग करता है, तो फिर आपको कन्फ्यूजन क्रिएट होता है, है ना। उस समय आपको रिकॉल करना पड़ता है कि यार ये जो मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ ये किस टॉपिक का है, किस सब्जेक्ट का, तो आप बता ही दोगे, है ना, किस टॉपिक का है या किस चैप्टर का है, ये रिकॉल करना पड़ता है आपके माइंड को। तो इसके लिए सबसे सिंपल और अच्छा तरीका है कि चैप्टर वाइज तो आप बनाते ही जाइए, साथ में आप ऐसे क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करिए जिसमें सारे चैप्टर के, है ना, मेजर टेस्ट जिसको बोलते हैं, जैसे आप लोग टेस्ट भी देते होंगे, है ना, तो एक माइनर टेस्ट होता है जो चैप्टर वाइज होता है, देन फिर मेजर टेस्ट होते हैं, तो ये आपके प्रैक्टिस के लिए होता है। तो मेजर टेस्ट जब आप देते हैं उसमें मल्टीपल चैप्टर्स के क्वेश्चन कंपाइल रहते हैं, तो आपका दिमाग, है ना, चारों तरफ सोचता है। तो कुछ ऐसी प्रैक्टिस के लिए भी आपको मार्केट में बहुत सारे बुक्स मिल जाएंगे, फिलहाल जो मेरे पास अवेलेबल है, ठीक है, इसी से सिमिलर बुक्स लाइक जैसे ये अरिहंत का है बुक, है ना, वो अच्छी बुक है, नो डाउट बहुत अच्छी बुक है, ठीक है, ऑलमोस्ट सारी बुक्स अच्छी होती हैं, ठीक है। तो ये अरिहंत की बुक है, टेस्ट ड्राइव फॉर नीट 2020, और इसका अभी लेटेस्ट एडिशन डेफिनेटली आ गया होगा नीट 2021 के लिए, है ना। तो आप ऐसे इसमें 30 यूनिट टेस्ट हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों के। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि जब आप नीट का एग्जाम देने जाते हैं तो एग्जाम हॉल में तो आपको तीनों सब्जेक्ट का मिलता है, घर पे जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो आप इंडिविजुअल चैप्टर इंडिविजुअल सब्जेक्ट का करते हैं। तो कंबाइंड प्रैक्टिस करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि 3 आवर में आप तीनों सब्जेक्ट को कैसे कवर करें, तो उसके लिए कंबाइंड ऑल सब्जेक्ट का प्रैक्टिस करना बहुत मस्ट होता है।
अब लॉकडाउन है, ऑफलाइन टेस्ट वगैरह बहुत जगह नहीं हो रहे हैं, लेकिन आपका एग्जाम तो ऑफलाइन होना है, ठीक है। तो आपको उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा अपने दिमाग को ना सेटल करके घर में ही प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। कई बच्चे क्या करते हैं, मोबाइल में ही ऑनलाइन प्रैक्टिस करना चालू। तो अब आप खुद ऑनलाइन पाँच घंटे छः घंटे क्लास अटेंड कर रहे हैं, फिर प्रैक्टिस भी मोबाइल में कर रहे हैं, इसलिए मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप बुक लीजिए, ठीक है, ऑनलाइन खरीदिए, ऑफलाइन खरीदिए, जैसे भी बुक से प्रैक्टिस करिए, ज़्यादा बेस्ट होता है, ठीक है। मोबाइल पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी मत रखिए। तो इसमें ना <coughs> आपको वन थाउजेंड सब्जेक्ट वाइज है ना क्वेश्चन भी दिए हुए हैं, वो भी आप देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को छांट के अलग कर दिया गया है और इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, बहुत सारे क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी को आप एक साथ सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। मेजर टेस्ट जैसा मिल जाएंगे तो घर बैठे कर सकते हैं। ऐसे ही अदर कंपनीज़ के भी आते हैं, अलग-अलग कंपनियों के। फिलहाल जो मैंने कहा मेरे पास अवेलेबल था, इसका भी हिंदी और इंग्लिश दोनों आता है, ठीक है। तो ये, ये इंग्लिश वर्जन जो आप देख रहे हैं इंग्लिश एडिशन है, और इसका हिंदी एडिशन भी आपको मिल जाएगा, फ़ोटो अलग-अलग <laughs> ओके, ठीक है। तो है ना, इसका हिंदी एडिशन भी मिल जाएगा, तो हिंदी मीडियम के बच्चे भी इससे प्रैक्टिस कर सकते हैं, है ना। अब इसके अलावा इनके बुक्स में एक चीज़ और देखिएगा, पीछे बहुत सारे बुक्स के की ब्रांडिंग भी रहती है ना, एडवर्टीजमेंट जैसे बोल सकते हैं। तो सारा चीज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसका कंक्लूजन इस वीडियो को मैं लास्ट में आपको बताऊंगा क्या कंक्लूजन है। तो इस टाइप की एक बुक आपको मार्केट में अवेलेबल रहती है। तो चलिए अब मैं बता रहा हूँ कि कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि उनके पास कम टाइम है, है ना, कम टाइम है प्रिपरेशन करने के लिए, या जिन्होंने अभी अभी रिसेंटली ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया हुआ है, एक डेढ़ महीने के अंदर वो जल्दी जल्दी प्रिपरेशन को अपना करना चाहते हैं, तो उनके प्रिपरेशन के लिए भी एक मार्केट स्ट्रेटजी है। हालांकि मैं कभी ये नहीं कहता कि तीस दिन में या पैंतालीस दिन में आप नीट क्लियर कर लोगे बेटा, मेहनत लगता है, एक मैराथन की तरह है नीट निकालना, मैराथन इन द सेंस लंबी रेस जिसको बोलते हैं, ठीक है। यदि आपने एक साल दो साल बहुत अच्छे से प्रिपरेशन किया हुआ है तभी आप नीट क्लियर कर सकते हैं, अदरवाइज़ किसी के झांसे में मत आइए कि पैंतालीस दिन में नीट निकल जाएगा, तीस दिन में नीट निकल जाएगा, ये सब है ना झोला छाप बातें बिल्कुल नहीं करना। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ अगली, अगले टाइप की जो बुक्स मार्केट में रहती है, जैसे इसमें लिखा हुआ है थर्टी डेज नीट, है ना, बायोलॉजी। अभी हम जितनी बुक्स दिखा रहे हैं इनके फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी आते हैं, बट मैं बायोलॉजी को शो कर रहा हूँ, ठीक है, बायोलॉजी ही पढ़ाते हैं हम, है ना। तो इसमें आपको थर्टी डेज नीट लिखा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि इसको पढ़ोगे तीस दिन में नीट क्लियर हो जाएगा। इसका मतलब ये होता है कि ऐसी बुक में कुछ फोर्टी डेज इन नीट करके आता है, कुछ फोर्टी फाइव डेज, है ना, तो ऐसा रहता है। तो ये आपको एक टारगेट देते हैं कि जैसे नीट का एग्जाम आपका तीस दिन बचा है, आप पर डे एक चैप्टर करना चाहते हो, अब आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप मास्टर दी एन सी ई आर टी से क्वेश्चन बना सको, क्योंकि उसमें डेफिनेटली कंटेंट ज़्यादा है, क्वांटिटी ज़्यादा है, तो उसी के क्वेश्चन को कुछ कुछ सेलेक्टिव क्वेश्चंस को इनमें रखा जाता है, ठीक है, इन बुक्स में रखा जाता है। और ऑलमोस्ट आप देखेंगे सारी बुक्स यार, है ना, क्वेश्चन मिलते जुलते ही रहते हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। मुझे तो ऐसा लगता है कि seventy to seventy five percent question सारे बुक्स में कॉमन ही है।
राइट। तो आप अगर आपके पास कम समय है, ठीक है, कि 30 दिन या 45 दिन है, तो पर डे आप एक चैप्टर करना चाहते हैं तो आप ऐसे बुक से हेल्प ले सकते हैं। इसमें नंबर ऑफ़ क्वेश्चन कम रहते हैं और पूरे चैप्टर को कवर करता है। मतलब अब सारे टॉपिक को तो नहीं कहना चाहिए, क्वांटिटी को कम कर दिया जाता है, क्वालिटी मेंटेन रहती है। तो आप ऐसे बुक से भी हेल्प ले सकते हैं। ये भी आपको अलग अलग पब्लिकेशन में मिल जाएगा, हिंदी में भी अवेलेबल होता है और इंग्लिश में भी ये आपको मार्केट में उपलब्ध है। तो ये बहुत सारे बुक्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब करना क्या है, देखिए सबसे सबसे पहली बात <coughs> आप अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर लीजिए कितना आपके पास समय है, कितना आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, किस सब्जेक्ट को आप कितना टाइम दे रहे हैं, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप बुक चूज़ कर सकते हैं। I strongly recommend कि 10 चीज़ों के पीछे मत भागिए कि ये भी कर लूँ वो भी कर लूँ, मतलब एन सी ई आर टी की थ्योरी तो एन सी ई आर टी से पढ़ लीजिए, फिर मैं कोचिंग का नोट्स भी अपने कोचिंग का भी पढ़ लूँ, हैं, पड़ोसी के कोचिंग का भी नोट्स पढ़ लूँ और पड़ोसी के पड़ोसी के कोचिंग का भी नोट्स पढ़ लूँ, गलत हो जाएगा, है ना। 10 नाव में पैर रखोगे बेटा कहीं नहीं पहुँचोगे, ठीक। तो सबसे पहले एन सी ई आर टी की बुक, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और कोई एक ऑब्जेक्टिव बुक, ठीक है, इसको पूरा करो आप। या तो अगर आपका कोचिंग इंस्टीट्यूट आपको लगता है कि N C E R T based question provide कर रहा है, ठीक है, तो आप उसको करिए। 10 चीज़ों के पीछे मत भागो, क्योंकि ले दे के जब आप क्वेश्चन पेपर देखते हो नीट का, आप कोई भी ईयर का उठा के देखो ना कितना डिफिकल्ट है, आसान सा पेपर आता है, ठीक है, फिर आप डिफ़िकल्ट चीज़ों को करने के पीछे क्यों भाग रहे हो, जो अननेसेसरीली जिसको बोलते हैं, ठीक है, ओवरडोज जिसको बोला जाता है ना, फालतू चीज़ों को करने का टाइम नहीं है। मैंने आपको बताया कि नीट क्लियर करने के लिए क्या पढ़ना है से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हमको नहीं भी करनी होती हैं, तो क्या नहीं करना है ये भी इंपॉर्टेंट है। तो है ना, एन सी ई आर टी की बुक, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और कोई एक ऑब्जेक्टिव बुक, डिपेंडिंग अपॉन कि आपके पास कितना टाइम है और आप कितना टाइम दे सकते हैं, तो आपका रिजल्ट डेफिनेटली बेहतर होगा। लेकिन आप बहुत सारी चीज़ों के पीछे भागेंगे कि नहीं मैं ये भी पढ़ लेता हूँ, मैं वो भी पढ़ लेता हूँ, उसके नोट्स भी, उसके नोट्स भी, तो बेटा फाइनल में ऐसा होता है ना कि एक खिचड़ी बन जाती है, खिचड़ी, और लास्ट मोमेंट पे आप रिविज़न नहीं कर पाते। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ कि दूसरे के नोट्स पे बिल्कुल भरोसा मत करो, अपना नोट्स बनाओ, है ना। ऐसा नहीं कि यार उससे नोट्स मांग के लिया है उसको पढ़ लूँगा नीट निकल जाएगा। इतना आसान होता बेटा तो हर साल कोई ना कोई टॉप करता है, है ना। पिछले साल कोई टॉप किया होगा, उससे पहले टॉप किया होगा, तो उसी के नोट्स की फोटोकॉपी पूरे इंडिया में नहीं बिकती क्या? और हर कोई उसी के नोट्स को पढ़ पढ़ के टॉप नहीं कर लेता है, ऐसा नहीं होता है। आप खुद जो मेहनत करते हैं नोट्स बनाने में, वही आपको याद रहता है और उसी का रिवीजन आप कर पाते हैं राइट टाइम पे। तो ये बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको आप फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपके मार्क्स इंप्रूव होंगे, ठीक है, राइट। मेहनत करते रहिए, रिजल्ट हमेशा मेहनत करने वालों का अच्छा ही आता है। और ये फालतू के झांसों में कि 30 दिन में 15 दिन में नीट क्लियर हो जाएगा, ऐसे करें वैसे करें, ये सब बेकार चीज़ें हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली जिसने मेहनत किया है उसका रिजल्ट होना ही होना है, और जिसने नहीं किया है तो फालतू के सपने देखने वाले डॉक्टर बनना डिज़र्व भी नहीं करते, ठीक है। हो सकता है मेरी बातें आपको कड़वी लगें, बट फैक्ट है, ठीक। तो आप में से अगर किसी को ये सारी बुक्स चाहिए except N C R T, N C R T नहीं दूंगा, वो हम खुद मैंने कहा उपयोग करते हैं बेटा बच्चों को पढ़ाने के लिए, खुद भी पढ़ने के लिए।
तो अगर बुक्स चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, अगर आप नीडी हैं, अगर आपको ज़रूरत है कि ये सारी बुक्स, तो मैं आपको कुरियर के थ्रू भेज दूंगा, ये सारी बुक्स आपको मिल जाएंगी। इसके और भी बहुत सारे सैम्पल्स मेरे पास अवेलेबल हैं, तो कमेंट पे आप कमेंट कर दीजिए तो ये बुक आपको भेज दी जाएंगी, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही बात करते हैं, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर सकते हैं, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब सब्सक्राइब कर सकते हैं, और वो बेल का आइकॉन होता है ना, दैट्स।